सेयोजक्ता आबंध सिध्धान्थ बहुत ही सरल तरीके से उपसासेयजन योगिकों का बनना समझाती है सेयोजक्ता आबंध सिध्धान्थ के अनुसार उपसासेयोजक्त योगिक बनाने के लिए केंद्रिय धातू परमानू आवश्यक संख्या में रिक्त ओर्बिटल उपलब्ध कराता है और ये रिक्त और्बिटल या इनकी संख्या केंद्रिय धातू परमानों की कौडिनीशन नंबर उपसा संख्या के बराबर होती हैं ये रिक्त और्बिटल जो तयार होते हैं वो केंद्री धातू परमानू के परमानविक और्बिटलों के मध्य हाबराईजेशन संकरण के फल्सरूप उत्पन होते हैं और इस संकरण की क्रिया के लिए केंद्री धातू परमानू अपने N-1 D-orbital, N-S-orbital तथा N-P-orbital का उप्योग कर सकता है या फिर यह अपने N-S-orbital, N-P-orbital तथा N-D-orbital का उप्योग कर सकता है इस प्रकार यह सभी और्बिटल आपस में संकरण करते हैं और इस तरह से अपनी उर्जाओं का पुना मिश्रण करके उतनी ही संख्या में नए संकरित और्बिटल बनाते हैं इन संक्रित रिक्त और्बिटलों में ही लिगंड्स के द्वारा दान किये गए इलेक्ट्रानों को रखा जाता है संक्रान के उपरां ये सभी हाइब्रिड और्बिटल्स कौर्डिनेशन नंबर, सेंट्रल मेटल एटम की कौर्डिनेशन नंबर के अनुसार ही जो निश्चत जामितियां होती हैं जैसे कि अस्ट फल्की, चतुष फल्की या वर्ग समतली जामितियों के रूप में ये दिक्त विन्यास में स्पेशल अरेंजमेंट प्राप्त कर लेते हैं और इस प्रकार जो अरेंजमेंट के फल्सरूप अब जो लिगन्स होते हैं उनके दाता परमाणों के जो परमाणवी ओर्बिटल होते हैं जो की अपने अंदर लोन पेयर रखते हैं उन ओर्बिटलों के मध्य यहां पर अतिव्यापन होता है ओवरलैपिंग होती है और ओवरलैपिंग के फल्सरूप एक स्थाई कोडिनेट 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 बॉन का निर्मान होता है और इस प्रकार से यदि हम देखें कि इस प्रकार की संकरण की क्रिया में यदि हमें केंद्रिय धातू परमानों की कोडिनेशन नमबर पता हो तो हम इनमें होने वाले संक्रान का पुर्वानमान लगा सकते हैं और यदि हमें संक्रान का प्रकार पता चल जाए तो हम उस बनने वाले कॉंप्लेक्स की सरचना या ज्यामती का पुर्वानमान कर सकते हैं जैसे कि हम जानते हैं यहाँ पर यदि केंद्रिय धातु पर्मानू की जो coordination number 2 होती है तो उस समय जो hybridization का प्रकार होता है वह SP प्रकार का होता है और यहाँ पर हम देखेंगे कि जो used orbital होते हैं वो S orbital और P के जो तीन orbital होते हैं उन में से PX का उप्योग किया जाता है और इस तरह से जो इसकी जैमिती बनती है जो सरचना बनती है वो होती है linear इसी तरह से जब coordination number 3 होता है तो SP2 प्रकार का संकरण होता है और इसमें 1S तथा 2P यानि कि PX और PY orbital का उप्योग किया जाता है इस प्रकार से जो जैमिती तैयार होती है वो होती है trigonal planar इसके फल सरूप हम देखें कि coordination number 4 coordination number 4 में दो संभावनाएं हो सकती है यहाँ पर जो संकरण का प्रकार है hybridization SP3 प्रकार का भी हो सकता है या फिर DSP2 प्रकार का भी हो सकता है और इस प्रकार से जब यहाँ पर SP3 प्रकार का संकरण होता है तो 1S और P orbital के तीनो P sub shell के तीनो PX, PY, PZ तीनो का उप्योग किया जाता है और हम जानते हैं कि इस प्रकार से जो जामती प्राप्त होती है में वो होती है चतुषफल की यहाँ पर हम जानते है कि जब चतुषफल की जामती होती है उसमें प्रतेक अंगल जो होता है वो एक दूसरे से 109 डिगरी की दूरी पर यह होते हैं यानि कि कोई भी यहाँ पर 90 पर नहीं होता है और इसे लिए इनके जो hybrid orbitals के जो lobes हैं वो कोई भी axis पर नहीं होते बलकि axis के between बीच में यह पाए जाते हैं इसी तरह से हम देखें जब dsp2 प्रकार का संक्रण होता है तो यहाँ पर dx square y square तथा 1s और 2p px और py और बिटनों का उप्योग होता है और इस प्रकार से dsp2 प्रकार का जब संक्रण होता है तो हमें जामिती मिलती है square planar इसके बाद जब coordination number 5 होती है तो यहाँ पर फिर से दो प्रकार की संभावनाएं हो सकती है यहाँ पर एक जो संक्रण होगा वो होगा sp3 d प्रकार का और दूसरा होगा dsp3 प्रकार का तो यहाँ पर भी हम देखें कि जो sp3 d प्रकार का संक्रण होता है उसमें 1s p के तीनों orbital त और यहाँ पर जो जामिती हमें मिलती है वो होती है trigonal bipyramidal और जबकि यहाँ पर dsp3 प्रकार का जो संक्रण होता है उसमें भी समान orbital सुप्योग में लाए जाते हैं लेकिन इसमें जो जामिती हमें मिलती है वो होती है square pyramidal जैसे कि आप सरचना आप में देख रहे हैं इसके बाद आता है coordination number six और coordination number six में हम देखें कि फिर से दो संभावनाएं हो सकती हैं यहाँ पर sp3 d2 संक्रण हो सकता है यहाँ फिर d2 sp3 प्रकार का संक्रण पाया जाता है यहाँ पर sp3 में हम देखेंगे कि एक s होगा तीनों पी orbital उप्योग में आए लाए जाएगे तथा जो dk5 चार बिटलों में से dx का स्क्वार y का स्क्वार तथा dz का स्क्वार और बिटल उप्योग में आए जाता है और यह दोनों ही प्रकार के संक्रण में जो हमें geometry प्राप्त होती है वह होती है octahedral अस्टफल की जामिती हमें मिलती है तो इस तरह से हम coordination number पता होने पर हार्ब्राइजेशन का प्रकार जान सकते हैं और हार्ब्राइजेशन का प्रकार पता हो तो हम बनने वाले complex की जामिती का पूर्वानुमान कर सकते हैं इसके बाद हम देखी कि स्योजक्ता बंद सिधान्त इसके अलावा यह भी कहता है कि यदि इस प्रकार तयार जो complex compound है उ होगा और यदि इसमें उन्प्योड इलेक्ट्रान उपस्तित नहीं होंगे तो यह प्रति चुम्ब की यह निकी डाय मैगनेटिक प्रकृति का होता है और इसके चुम्ब की आगून का मान भी हम निकाल सकते हैं यह निकी डाय मैगनेटिक होगा या प्रकार का है तो उसके आधार पर हम इनकी जामति का पूर्वानुमान भी लगा सकते हैं और हम जानते हैं कि जो चुम्ब की जो कॉडिनेटिक होते हैं जो संकुल योगिक होते हैं उनकी चुम्ब की व्यवहार का चुम्ब की आगून का मापन चुम्ब की प्रविति प्रयोगों के आधार पर किया जा सकता है और इसके आध कुंद की वैलू पता हो तो हम अन की वैलू पता कर सकते हैं जो अन है वो उसमें उपस्थित अयुगमित इलक्टानों की संख्या को दृशाता है अंसे हम अस्ट फल कि योगिकों कजिकों का लेंगे चेает उस्ट पलकी और स्क्राइब के तर्し योगिकों कभी उधार लेंगे इसके उदारान के द्वारा हम समझते हैं सईयोजगता बंद सिध्धान के आधार पर हम इस्ट फलकी योगिकों का बढना पहले समझते हैं एस फलकी योगिकों को जो complex compound होते हैं उन्हें हम पुना दो वर्गों में बाढ़ सकते हैं पहला होता है ये inner orbital complexes या जिसे हम कहेंगे आंतरिक कक्षक संकुल इन्हें आंतरिक कक्षक संकुल इसलिए कहा जाता है क्योंकि यहाँ पर जो संकरन होता है वह d2 sp3 प्रकार का संकरन होता है और यहाँ पर ये कि n-1 d orbital उप्योग में लाए जाते हैं इसलिए इसे हम inner orbital complex कहते हैं साथ ही चुकि यहाँ पर आंतरिक क्षक वाले d orbital उप्योग में लाए जाते हैं और यहाँ पर सभी electrons युगमित हो जाते हैं यानिकि इनमें उन्प्योड इलेक्ट्रानों की संख्या कम होती है या नहीं हो इसलिए इन्हें low spin coordination compound भी तह जाता है इसी तरह से जो दूसरा प्रकार है वह है outer orbital complexes यानिकी बाहय कक्षक संकुल योगिक इस प्रकार का जो योगिक होगा उसमें sp3d2 प्रकार का संकरन पाया जाता है यहाँ पर इन्हें बाहय कक्षक इसलिए कहते हैं क्योंकि यहाँ पर ज होता है यहाँ यह कह सकते हैं कि यहाँ पर जो S orbital होता है P या D तीनों orbital बाहतम कोश के और एक ही सब्चल के होते हैं इस तरह से साथ ही साथ यहाँ पर अयुक्मित इलेक्ट्रानों की संख्या पाई जाती है अधिक होती है इसलिए इन्हें हम high spin coordination compound भी कहते हैं तो आईए हम इन दोनों प्रकार के complex compound को एक उदाहरन के द्वारा समझते हैं यहाँ पर पहले हम उदाहरन ले रहे हैं hexamine cobald 3 plus iron जैसे कि आप सूत्र से समझ सकते हैं कि यहाँ पर चुकी जो amine है वो उदासीन लिगन है और इसलिए complex के ऊपर जो 3 plus charge दिख रहा है वह ही यहाँ पर cobald की oxidation number होगी यहनि कि यहाँ पर cobald 3 plus oxidation state पर है इसके अलावा हम देखें कि यहाँ पर जो इसका सबसे पहले इसके हम electronic configuration लिखेंगे तो cobald जिसका atomic number होता है 27 और इसका जब हम electronic configuration लिखेंगे तो यह हो जाएगा 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 3d7, 4s2 अब यहाँ पर चुकि यह cobald 3 plus oxidation state पर है तो यहाँ पर इसमें से 3 electron बाहर निकल जाएंगे बाहर निकलने वाले 2 electron 4s के होंगे क्योंकि यह सबसे बाहतम कोश है और एक electron यहाँ पर 3d में से बाहर निकलेगा और इस तरह से अब जो 6 electron यानि की cobald 3 plus का जो electron configuration हो जाएगा इसमें केवल 24 electron बचेंगे और इसमें जो electronic configuration इसका हो जाएगा 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 3d6 तो यहाँ पर जो d orbital है इसमें अब 6 electron बचते हैं अब यहाँ पर जब हम इस compound यहने की hexamine cobald 3 plus iron इस complex compound की चुम्ब की गोण का मापन करते हैं चुम्ब की आगोण का मापन करते हैं तो प्रायोगिक आधार पर यह प्रती चुम्ब की प्रकृति का पाया जाता है यहने की प्रती चुम्ब की प्रकृति यह दर्शाती है कि इसमें अयुगमित electron अनुपस्थित होते हैं तो यहाँ पर जो ligand amine है उसके प्रभाव में आकर जो d orbital के 6 electron हैं उसमें से 2 electron pair हैं जबकि आप देख रहे हैं कि 4 electron यह एक-एक करके अलग-अलग उपस्थित हैं अन्प्याड हैं तो इसमें से बाकी के जो 4 electron है वो भी युगमित हो जाते हैं और इस तरह से हमारे पास अंतरिक कक्षक का यानि की 3d के 2d orbital रिक्थ हो जाते हैं इसके अलवा यहाँ पर 4s orbital है तथा 4p के 3 orbital और इस तरह से ये 6 orbital आपस में सम्मिश्रित होकर फिर से अपनी उर्जा का पुनर वितरान करके 6 नए hybrid orbital बनाते हैं जिने हम d2sp3 hybrid orbital कहते हैं यह hybrid orbital अब तयार है लिगंड्स के द्वारा जो यहाँ पर 6 एमेन लिगंड्स हैं उनके द्वारा प्राप्त होने वाले 12 इलेक्ट्रानों को अपने में सयोजित करके रखने के लिए तो इसके पहले यह जो d2sp3 hybrid orbital हैं इसमें हम जानते हैं कि इसकी जामिती अस्टफल की होती है तो यह सभी orbital अस्टफल की जामिती में अरेंज हो जाते हैं और इसके बाद यह जो amine ligand है उसके donor atom यानि कि nitrogen के पास जिसके पास lone pair electron उपस्तित होता है उसके orbital के साथ यह overlapping करते हैं और 6 यहाँ पर sigma coordinate covalent bond का निर्मान होता है तो इस तरह से यदि हम पूरे compound के गुणों पर एक नजर डाले तो हम देखेंगे कि इसमें जो hexamine cobalt 3 plus iron है उसमें hybridization d2 sp3 प्रकार का हो रहा है यहाँ पर इसकी जो geometry है वो octahedral है यहाँ पर magnetic nature यदि हम देखें तो यहाँ पर एक भी आयोग में तिलेक्ट्वान नहीं है इस साथ ही हम देखें कि जो effective atomic number यहाँ पर है तो यहाँ पर iron 3 plus cobalt 3 plus iron बनने के पश्चात इसके पास 24 electrons बचे थे और 12 electrons इन्हें amine ligands के द्वारा प्राफ्थ हुए हैं तो 24 plus 12 is equal to 36 यहने कि यह जो electronic configuration हो गया है वह एक अक्रिय गैस के configuration के equal हो गया है क्रिप्टों 36 के बराबर हो गया है और हम जानते हैं कि जिनकी में इस प्रकार का configuration electronic विन्यास होगा यह electronic सरचना प्राप्थ होगी वह सबसे स्थाई complex होता है तो इसका मतलब कि जो hexamine cobalt 3 plus iron है एक स्थाई complex होगा इसी तरह से अब हम दूसरा उधारन लेते हैं दूसरा उधारन हम लेंगे outer orbital complex का इसके लिए हम उधारन ले सकते हैं hexaflorido cobaltate 3 minus iron यहाँ पर हम देखें कि यह जो compound है उसमें इसकी भी coordination number आप देख रहे हैं कि यहाँ पर 6 होगी साथ ही साथ हम देख रहे हैं कि कोबाल्ट इसकी oxidation number क्योंकि यहाँ पर जो साइनाइड है वो negatively charge है और यहाँ पर 6 साइनाइड आयन है यहने कि 6 negative charge यहाँ पर थे और जो हम complex देख रहे हैं उस पर 3 negative charge है यहने कि जो complex जो ligands के 3 negative charge को कोबाल्ट के 3 positive charge के द्वारा उदासीन किया गया है यहने कि यहाँ पर कोबाल्ट की oxidation number plus 3 होगी और इसी तरह से फिर से हम कोबाल्ट का electronic configuration लिखें तो यहाँ पर को प्राप्त हो जाएगा जिसमें की 3D के हम अंतिम orbital को लेते हैं जिसमें हमें प्राप्त होता है 3D 7 4S 2 लेकिन जब यह 3 plus आयन बनाएगा तो हमारे पास जो 4S orbital है उसमें से 2 electron और 3D के एक electron बाहर निकल जाएंगे और इस प्रकार से जो कोबाल्ट 3 प्लस आयन होगा जिसके पास अब केवल 24 electrons बचे हुए हैं उनका electronic विन्यास हो जाएगा 3D 6 अब यहाँ पर हम देखें कि जो 3D 6 है जिसमें की orbital में 6 electron है और जब इसका इस complex compound का hexaflorido cobaltate iron इस complex compound के जब चुम्ब की गुण का मापन किया गया तो यह प्रयोगी का धार पर ग्यात होता है कि यह compound अनुचुम्ब की होता है पैरा magnetic nature का होता है और पैरा magnetic nature का है जो दर्शाता है कि इसमें unpaired electron उपस्थित होंगे तो इस तरह से और चुकि यहां पर जो लिगंड है वह फ्लोरीन है और इसकी वज़ए से यहां पर जो इलेक्ट्रानों की pairing नहीं होती है और इसलिए यहां पर जो hybridization के लिए जो s p के साथ जो d कक्षक उप्योग में लाया जाता है वहां भी बाहतम कोश्का होता है यहने कि यहां पर 4s के 2 कक्षक 4p के 3 कक्षक तथा 4d के 2 कक्षक उप्योग में आते हैं और यह सभी कक्षक आपस में मिलकर अपनी उर्जा का पुनहर वितरान करके छे नए hybrid orbital का निर्मान करते हैं और इस प्रकार से जो तयार hybrid orbital है उन्हें हम s p 3 d 2 orbital कहते हैं पुनह यह सभी s p 3 d 2 hybrid orbital अपनी अस्टफल की जामती के रूप में यह special arrangement के रूप में विवस्थित हो जाएंगे और उसके बाद यह जो फ्लोराइड यहां पर लिगंड है उसके द्वारा प्राप्त इलेक्ट्रान जोडों को प्राप्त करेंगे जिसमें यह फ्लोरीन के orbital के साथ overlapping करेंगे और 6 sigma covalent orbital का निर्मान करेंगे इसी तरह से inner orbital complexes के और भी उदारान हम देख सकते हैं जैसे यहां पर हेक्जामीन मैगनेट 3- आयन यह पैरा मैगनेटिक नेचर का होता है और इसमें दो अनप्यार्ड इलेक्ट्रान पाया जाते हैं इसके अलाबावा हेक्जासाइनीडो फेरेट 3- आयन यह यह भी पैरा मैगनेटिक नेचर का होता है और इसमें एक अनप्यार्ड इलेक्ट्रान पाया जाता है इसके अलाबावा कोबाल्टेट 3- आयन यह डाय मैगनेटिक होता है और इसमें एक भी अनप्यार्ड इलेक्ट्रान नहीं पाया जाते हैं इसके अलाबावा हेक्जासाइनीडो फेरेट 4- आयन यह भी यहां पर जो आयरन है वहां पर उसकी ऑक्सिडेशन नंबर प्लस 2 होती है और इस तरह से यहां पर हम देखें कि यह भी डाय मैगनेटिक नेचर का होता है और इसमें क्योंकि एक भी अनप्यार्ड इलेक्ट्रान नहीं पाये जाता है यह सभी कॉम्प्लेक्स इनर ओर्बिटल कॉम्प्लेक्स आंतरी कक्षक संकुल के उधारन हैं इसके अलाबा कुछ उधारन हम द यह परामेगनेटिकनेचर का होता है इसी तरह से हेक्षा फलोरीड है फैरट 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 थरी माइन यह भी प decision का होता है और इसमें 5 अनप्यर्ड इलेक्ट्रान पायेजाते हैं और इसी और ये सबी जो तीनों उदारण है ये आउटर ओर्बिटल कॉंप्लेक्स के उदारण हैं जिनमें बाहतम कोश वाले डी ओर्बिटलों का उप्योग संकरण के लिए किया जाता है इसके बाद आयाब उदारण हम देखते हैं वर्ग समतलिय योगिकों का बनना किस प्रकार से ह होता है इसके लिए हम उदारण ले लेते हैं टेट्रा साइनीडो निकलेट टू माइनस आयन का यहां पर हम देखिए सबसे पहले निकल की ऑक्सडेशन स्टेट तो यहां पर जो साइनाइड है वो नेगेटिव चार्ज लिगंड है और यहां पर कॉंप्लेक्स ही उपर हमे है 2 माइनस चार्ज दिखाई दे रहा है तो यहां पर हम जान सकते हैं कि जो निकल का उक्सरेशन नंबर होगा वो होगा प्लस 2 अब निकल का electronic configuration देखते हैं, निकल का electronic configuration यदि हम देखें तो निकल में 28 electrons होते हैं और इसके जो 3D में 8 electron होंगे तथा 4S में 2 electron होते हैं जब यहाँ पर निकल 2 प्लस आयन बनाएगा तो इसमें जो 4S के 2 electron हैं वो बाहर निकल जाएंगे और इसके पर शाद जो निकल 2 प्लस आयन जिसके पास अब केवल 26 electrons बचे हैं उनका electronic configuration हो जाएगा 3D8 इस प्रकार से हम देखें कि यह जो 8 electron है 3D में जिस तरह से भरे हुए हैं तो हम देखेंगे कि इसमें जो 6 है electron वो paired है दो-दो electron है जबकि 2 electron यहाँ पर अन-paired हमें दिखाई दे रहे हैं अब हम देखें कि यह जो टेट्रा साइनीटो निकले टू माइनस आयन है यह जो नेचर में यह डाय मेगनेटिक नेचर का होता है और डाय मेगनेटिक नेचर का होना यह दर्शाता है कि इसमें अन-paired electron उपस्थित नहीं होगे और चुकि यहाँ पर जो लिगन है वह साइनाइड लिगन है तो इसके प्रभाव में यह जो सिंगल इलेप्रान है उनकी प्यरिंग हो जाती है और यहां पर हमें एक आंतरिक कक्ष का N-1D कक्ष का D orbital हमें प्राप्त हो जाता है और इस तरह से यहाँ पर N-1D orbital, S orbital तथा P के तीनों orbital आपस में मिलकर यहाँ पर संकरन करते हैं और संकरन के पश्चात यहाँ पर फिर से नए orbital का निर्मान होता है और यहाँ पर DSP-2 प्रकार का संकरन पाया जाता है अब यह जो चारो नए संकरित orbital बने हुए हैं और इसलिए यह चारो संकरित orbital Scare Planner Jamethe के अनुसार यह विवेस्थित हो जाते हैं और उसके पश्चात चारो साइनाइड लिगन से प्राप्त होने वाले लोन प्यर ऐलेक्ट्रानों को के साथ लोन प्यर ऐलेक्ट्रानों को यह ग्रहन करते हैं और इसके लिए यहाँ पर निकल के और्बिटल्स हैब्रेटर्वींटिल तथा साइनाइड के जो डोनोर एकम का जो हाईब्रेटर्वेटर्विटल है उनके बीच ओवर्लैपिंग होती है और यहां पर सिक्मा कॉदिनेंट बॉलेंट का निर्मान होता है तो इस प्रकार हम देखें कि यहाँ पर जो इसकी पूरी यदि गुण को एक बार हम नज़ा टाले तो हम देखेंगे कि यह जो compound है इसमें dsp2 प्रकार का संकरण पाये जाता है यह डाय मेगनेटिक नेचर का होता है क्योंकि इसमें एक भी इसके बाद एक और उदारन हम लेते हैं अब हम उदारन लेंगे चतुश फल की सरचना वाले complex compound का इसके लिए हम उदारन लेते हैं अब यहाँ पर चुकि कार्बोनिल एक उदासीन लिगंड है और यहाँ पर भी जो complex वह भी उसमें निकल की oxidation state हमें शूने दिखाई दे रही है तो इस तरह से यहाँ पर निकल शूने ऑक्सी करण अवस्था में है तो जब हम इसका electronic विन्यास लिखेंगे तो वह electronic विन्यास वही होगा जो इसकी इसकी ग्राउंड स्टेट में होगा तो यहाँ पर निकल 28 का जब हम electronic विन्यास करेंगे तो हमें मिलेगा 3D84S2 अब यहाँ पर जो 3D में electron हम देख रहे हैं तो छे electron pairs के रूप में मौझूद है जबकि दो electron unpaired electron के रूप में उपस्तित हैं इसके अलावा यहाँ पर हम देखिए 4S में दो electron हैं तो अब यहाँ पर चुकि यह जो compound होता है टेट्रा कारवनिल निकल यह भी डायमेगनेटिक नेचर का है और डायमेगनेटिक नेचर का होने की वज़े से इसमें किस एक भी unpaired electron नहीं होगे तो यहाँ पर भी electronों की pairing होगी और electronों की pairing करने के लिए जो 4S के दो electron हैं वो यहाँ पर 3D में चले जाएंगे और इस तरह से जो D orbital है पूरी तरह से complete हो जाएगा इसके बाद हमारे पास जो 4S के orbital है तथा 4P के 3 orbital हैं यह चारो और बिटल आपस में मिश्रित होकर आपस में संकरित होंगे और अपनी उर्जा का पुनर वितरन करके चार नए hybrid orbital का निर्मान करेंगे जिनने हम SP3 hybrid orbital कहेंगे और चुकि यहाँ पर SP3 प्रकार का संकरन हो रहा है इसलिए इसकी जो जामिती वह होगी और चतुष फलकी और इस तरह से हम देखें कि यहाँ पर चतुष फलकी योगिक का निर्मान होता है एक और उदारन हम ले सकते हैं यहाँ पर टेट्रा क्लोरीडो निकलेट 2 आयन का यहाँ पर 2- आयन का जो उदारन हम लेते हैं तो यहाँ पर हम देखें कि जो न 4S orbital के और इस तरह से इसके पास जो electronic configuration होगा वो निकल 2 प्लस आयन का जिसके पास 26 electron होंगे और इसका electronic configuration में यह 3D8 यहाँ पर electron बचेंगे अब यहाँ पर जो 3D8 electron होंगे वो D orbital में विवस्थित हैं जिसमें से 6 electron आपको प्रकरती का होता है यहां अनुचुम्ब की प्रकृति का होता है यानि की इसमें अन्प्यर्टरान उपस्तीत होंगे और उपस्तित तब होंगे जब इसमें की प्रकरती ना हो यानि की 3d8 3D8 जो इलेक्टरान आमको दिखाई दे रहे हैं वो इसी अवस्था में बने रहेंगे और इसके बाद जो 4S और 4P के तीन और्बिटल हैं ये चारों और्बिटल आपस में मिलकर SP3 संकरन करेंगे और इस प्रकार SP3 संकरन करने के पर शायत जो इनकी जामिती होगी वह होगी च माइनस आयन वहाँ पर भी जो निकल 2 प्लस आयन का जो इलेक्रानिक कॉन्फुग्रेशन था वो 3D8 था यहाँ पर भी हम देख रहे हैं कि जो टेट्राक्लोरीडो निकले 2 माइनस आयन है वहाँ पर भी इलेक्रानिक कॉन्फुग्रेशन 3D8 है लेकिन एक जो है वर्ग सम्त जामती के रूप में पाया जाता है तो समान electronic configuration होते हुए भी इनकी जामती में भिन्नताक्यों होती है ये बातें संयुजक्ता बंद सिध्धान्त स्पस्ट करने में असमर्थ रहा था इसी तरह से हम एक और उदारान देखते हैं यहां पर उदारान है मारे पास यहां पर हम देखते हैं कि जो कॉपर है वह प्लस टू ऑक्सिडेशन स्टेट पर है और यहां का इसका electronic विन्यास यदि हम देखें तो कॉपर के पास 29 इलेक्ट्रांस होते हैं और इसका electronic विन्यास होगा 3D10-4S1 और जब यह copper to plus iron बनाएगा तो उस समय यहां पर इसमें से 4S का एक एलेक्ट्रान और 3D का एक एलेक्ट्रान बाहर हो जाएगा और इसके पास 3D9 इलेक्ट्रान बचेंगे और यहां पर यह जो 3D9 आप देख रहे हैं उसमें से जो आठ एलेक्ट्रान है वो पेरण है और एक और इस तरह से यहां पर हम देखें कि इसमें जो होना चाहिए वो हमें दिखाई दे रहा है कि एस पी प्रकार का संक्राण इसमें होना चाहिए क्योंकि यहां पर जो एक एलेक्ट्रान है उसके पेरिंग होने के लिए कि भी कोई स्थते यहां पर हमें दिखाई नहीं होती है लेकिन यहां पर हम देखें कि इसके यह होती है यह इसके लिए सेवज़त्ता बंदसिद्धान्त यह कहता है कि जो 3D ऑर्बिटल का जो एक सिंगल एलेक्ट्रान उन्प्यर्ड एलेक्ट्रान है वो ट्रांस्फरेंस एफेक्ट के द्वारा यह 4P यानि कि 4P जड में यह ट्रांस्फर हो जाता है और इस तरह से 3D क का एक ओर्बिटल यहाँ पर खाली हो जाता है और इसकी वज़े से यहाँ पर फिर 2P 2 प्रकार का संकरन होता है और इस प्रकार इस कंपाउंड को देखें तो इसमें शंकरन होगा DSP-2 प्रकार का और यह इसकी सरचना होगी जामिती जो होगी वो स्क्वेर प्लैनर होगी तथा चुकि इसमें एक अन्प्यर्ड इलेक्ट्रान है इसलिए यह पैरामेगनेटिक नेचर का होगा तो यहां पर भी हम देखें यह अपवाद स्वरूप एक नए प्रकार का इलेक्ट्रानों का एक उर्जाइस्तर से दूसरे उर्जाइस्तर पर यह ट्रांसफर हो रहा है जिसका इस्पस्ट्री करण हमें सेयर्जक्ता बंद सिध्धान के द्वारा प्राप्त नहीं होता तो इस तरह से हम देखते हैं कि इसके और भी उधारान हम देख सकते हैं जैसे टेट्रामीन जिंक टू प्लस आयन का देख सकते हैं या डाई एमीन डाई क्लोरिडो प्लाटीनम टू प्लस आयान का उधारान दे सकते हैं इस प्रकार हमने देखा कि वेलेंस बॉन्ड थ्योरी बहुत से कॉर्डिनेशन कंपाउंड की सरचना तथा उनकी जामती को सराल धंग से बताती है यहां तक कहें कि सन 1950 तक यह थ्योरी सबसे ज़्यादा वर्सिटाइल या सबसे ज़्यादा निपोण थ्योरी मानी जाती थी इसकी सबसे बड़ी विशेशता यह थी कि यह संकरण के आधार पर बहुत ही सरल धंग से कॉर्डिनेशन कंपाउंड का बनना समझाती थी यद्यपी आज बहुत सी अड़्वांस थियोरी आ चुकी है लेकिन फिर भी वेलेंस बॉन्ट थियोरी की कहीं न कहीं प्रसिधता अभी भी बनी हुई है यद्यपी आ थियोरी बहुत से कॉर्डिनेशन कंपाउंड की सरचना को समझाती है लेकिन जैसे की उदाहरनों की बीच में हमने देखा था बहुत से ऐसे बिंदु हैं बहुत से ऐसे कारण हैं जिनका इस्पस्टी करण यह थियोरी नहीं कर पाती है और यही इस थियोरी की लिमिटेशन्स हैं और तो जानते हैं हम कि इस थियोरी की कौन-कौन सी कमिया हैं जिसकी वज़े से हमें नई और एडवांस थियोरी की आवश्यक्ता पड़ी सबसे पहले हम देखें तो वैलेंज बॉंन थियोरी कौडिनेशन कमपाउंड के स्थायतों के बारे में कोई ठोस व्याख्या नहीं करती कोई मातरात्मक व्याख्या प्रस्तु नहीं करती है दूसरी बात यह है कि यह जो थोरी है explain नहीं करती कि क्यों जैसे कि हमने examples में भी देखा था कि क्यों कभी-कभी तो ligands के प्रभाव में इलेक्ट्रानों का हुंड rules के विरुद pairing हो जाती है और कभी-कभी यह अपनी जो की तो सामाने अवस्था में बने रहते हैं यहने कि इनके configuration में कोई परिवर्तन नहीं होता है और इस वज़ा से हम देखें कि जब हम संकुल की जामती का नरधारन करते हैं तो उस समय बेवज़ समस्या खड़ी हो जाती है तीसरी बात यह देखें कि valence bond theory विभेन प्रकार के जो coordination compounds हैं उनके absorption spectrum के विसे में कोई भी व्याख्या प्रस्तुत नहीं करती इनके colors के बारे में कोई भी जानकारी नहीं देती है इसके अलावा या इनके चुमकी गुणों के बारे में भी विस्तार पूर्वक नहीं समझाती है इसके अलावा इसकी एक और कमी है वो यह कि जैसा कि हमने examples में देखा कि जहां पर D8 configuration पाया जाता है जिन संकुलों में हम जानते हैं कि वहां पर इनका coordination number 4 होता है जैसे कि हमने देखा था निकल 2 प्लस आयन में, लेड 2 प्लस आयन में या फिर और एक 3 प्लस आयन में तो यहां पर जब इनका coordination number 4 होता है तो यह चतुश फल की compound के स्थान पर square planner compound क्यों बनाते हैं या कभी-कभी तो यह जैसे निकल है तो निकल में हम देखते हैं जब टेट्रा साइनो निकलिट आयन हम देखते हैं तो इसका कारण वेलेंस बॉन थोरी इसपस्ट रूप से नहीं बताती है इसके अलावा भी और भी इसमें कुछ कमिया है जैसे कि यह यह इसपस्ट नहीं करती कि कुछ compound या कुछ coordination compounds में कुछ जो ligands होते हैं उनका replacement यानि कि वह coordination sphere से बाहर क्यों चले जाते हैं या coordination sphere के भीतर क्यों आ रहते हैं तो इसके विसाय में भी यह थोरी हमें विस्तार पूर्वत नहीं बताती है तो हम देखें कि इन सारी कम्यों की वज़़ा से हमें किसी एक नई थोरी की आवर्शक्ता महसूस हुई और इसके बाद हम नहीं जैसे की शुरू में देखा था बहु कि जो किस्टल फिर्ट ध्योरी आध ने इसकी जो वैलेंसबॉंड ध्योरी की कम्या है उसको किसट प्रकारसे दूर किया तो अगला जो सिद्धानत या थीॉरी हम पढ़ेंगे वह वहर किस्टल फिर्ट ध्योरी जैसे हम cft के नामसे भी जांते हैं यहां पर हम बता दें कि जो crystal field शब्द है उसका अर्थ होता है इलेक्ट्रानों का क्लाउड इलेक्ट्रान क्लाउड और यह जो सीफ्टी है यह यह की crystal फ्योड थ्योरी पूरी तरह से इस्थिर वैद्दूत मॉडल है यह यहां पर यह बताती है कि जो लिगंड्स है और जो सेंट्रल मेटल एटम है उनके बीच बनने वाला जो बंद है वो पूरी तरह से आइनिक होता है तो आईए देखते हैं कि crystal फ्योरी की कौन कौन सी मुख्य अभिधारनाई हैं सबसे पहले तो देखें कि यह थ्योरी केंद्री धातू परमानू तथा लिगंड्स के जो मध्य आबंद होते हैं वो पूरी तरह से आइनिक होते हैं और यह बंद केंद्री धातू परमानू त तथा लिगंड्स के मध्य इस्थर वैद्दूत अन्योन क्रियाओं या इलेक्ट्र स्टाटिक इंटराक्शन के फलस्वरूप यह उत्पन होते हैं दूसरी बात क्रिस्टल फ्योरी लिगंड्स तथा केंद्री धातू परमानू दोनों को ही बिंदू आवेश या जिस मानती है जिसमें कि जो केंद्री धातू परमानू है वह पॉजटिव होता है यानि कि पॉजटिव पॉइंट चार्ज होता है और जो लिगंड्स होता है और हम जानते हैं कि कई बार जो लिगंड्स होते हैं वह उदासीन होते हैं तो उसमें यह माना जाता है कि जो इन सकते हैं या ammonia का अनू ले सकते हैं तो जैसे जल के अनू में चुकि oxygen पर स्लाइट नेगटिव चार्ज होता है और hydrogen पर कुछ positive चार्ज होता है साथ oxygen पर ही जो लोन प्यर एलेक्ट्रान होते हैं और वह केंद्रिय धातू परमानों को एप्रोच करते हैं तीसरी बात जो किस्ट्रल फिल्ट थोरी कहती है कि जब लिगन तथा केंद्रिय धातू परमानूं के बीच एट्रक्शन होता है एट्रक्शन एट्रक्टिव फोर्सेस होते हैं तो उस समय जो सिस्टम होता है उसकी उर्जा कम होती है लेकिन जब केंद्रि यहाँ पर जो उसके orbitals होते हैं उनकी उर्जा में वृध्धी होती है किसी भी जब हम देखें कि जो केंद्रिधातु परमाणू होता है वो जब isolated होता है जब वो complex में नहीं होता है उस समय उसके सभी d-orbitals की उर्जा समान होती है जो इसके जो d-orbitals हैं हम जानते हैं कि 5 d-orbitals होते हैं और इन d-orbitals को जैसे कि हमने पहले जाना है कि इन्हें हम 2 set में divide करते हैं एक तो होते हैं non-auxial set और दूसरे होते हैं axial set non-auxial set हम उनको कहते हैं जिनमें कि जो d-orbitals के जो lobes होते हैं वो अक्ष यानि कि जो तीन अक्ष होते हैं x-axis y-axis and z-axis तो इनमें से किनी 2-axis के मध्य पर उपस्तित होते हैं और यह 3-axis होते हैं यहां पर आम देखें तीन orbitals हैं एक है d-xy d-xy की सरचना आँ देख सकते हैं यहां पर हम जानते हैं कि जो orbital के lobes होते हैं वो x-axis और y-axis के मध्य में उपस्तित होते हैं और इसलिए इस orbital को हम d-xy कहते हैं दूसरे में हम देखें d-x-z होता है जो जिसमें कि जो orbital के lobes होते हैं वो X और Z orbitals Axis के मध्य में उपस्तित होते हैं और इसलिए हम इसे DXZ कहते हैं इसी तरह से जो तीसरा orbital होता है DYZ जिसमें की lobes हो है वो Y Axis और Z Axis के मध्य उपस्तित होते हैं तो इस तरह से यह जो तीन और्बिटलों का सेट है उसे हम ट्रिपली सेट ऑफ और्बिटल कहते हैं और इन तीनों और्बिटल को हम T2G नाम देते हैं इसी तरह से हम जाते हैं कि जो डी और्बिटल के दो आर्बिटल और होते हैं, उनमें से जो उनके लोब x और y axis के उपर उपस्तित होते हैं, बिल्कुल और जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पर, और चूकि इनका x और y के उपर उपस्तित होते हैं, और इसे हम d x square y square नाम देते हैं, इसी तरह से हम देखें, कि जिसमें जो d orbital के दोनों लोब हैं जड एक्सस पर होते हैं उन्हें हम जड डी जड स्क्वार नाम देते हैं यहां पर हम देखें कि जो डी जड स्क्वार होते हैं उसका एक लोब तो जड एक्सस के उपर होता है लेकिन जो दूसरा लोब होता है वो रिंग के रूप में उपस्तित होता है और यह xy plane पर उपस्तित होता है और यह xy plane में जो की जो electron density होती है उसका लगभग एक बटे तीन पार्ट यह content करता है तो इस तरह से हम देखें कि जो d orbital होते हैं वो जो पाचो d orbital हैं उनके हों दो भागों में divide कर देते हैं एक होता है t2g set और दूसरा होता है eg set इस प्रकार जब धातू परमाणू या iron isolate या विलगित अवस्था में होता है तब इन पाचो d orbitals की उर्जा एक समान रहती है अर्थात यह degenerate अवस्था में होते हैं और यह orbitalों की degeneracy तब तक बनी रहती है जब तक की केंद्री धातू परमाणू के चारो और इलेक्ट्रान अभर का एक गोली सममित छेत्र होता है लेकिन जब complex का निर्माण होने लगता है और complex निर्माण के लिए ligands केंद्री धातू परमाणू की तरफ आके बढ़ता है केंद्री धातू परमाणू की ओर अप्रोच करता है तो उस समय उसके negative charge की वज़े से लिगन के या फिर जो उदासी लिगन होते हैं उनके रिणावेशित रिणात्मक भाग की वज़े से जिसमें की loan pair of electron पाए जाते हैं तो लिगन के इन loan pair electron तथा केंद्री धातू परमाणू के valence electron के मद रिपल्सन होने लगता है क्योंकि हम जानते हैं समान समान आवेशों के भी रिपल्सन होता है और रिपल्सन होने की वज़े से यहां पर अब जो यह इसकी जो डी जनरेसी है सम भ्रंश जो अवस्था होती है वो यहां पर समाप्त हो जाती है और यहां पर हम जो डी जिसके फल्सुरोप डी ऑर्बिटों की स्प्लिटिंग हो जाती है और यहां पर हम देखें कि जब लिगंड केंद्रियस हाटू परमाणू से दूर पर होता है तो उस समय पहले हम देखें कि यह जो आद्ध्ययवस्था होगी जिसमें कि पाचो डी और्बिटल की उर्जा एक समान है यह डीजनरेट पोजीशन है इस्तती है इसके बाद हम देखें कि जब लिगन केंद्री धातु परमानूं की तरफ अप्रोच करता है तो उस समय जब लिगन दूर होता है तो उस समय यह जब प्रतिकर्शन होता है उसकी वज़ से सभी जो जितने भी और्बिटल्स होते हैं उनकी उर्जा समान रूप से बढ़ती है और इस उर्जा को हम आसत उर्जा अवस्था कहते हैं और इसके बाद जब जो लिगन से जब वह बहुत पास आ जाता है और या तो वह एक्सिस के दिशा में एक्सिस के तरफ नर्दिस करता है जिस भी पिरकार से वह लिगन केंद्री धातु परमानू की तरफ आता है और उस तरह से जो प्रतिकर्शन होता है उसकी फल्सुरूप हमें या और्बिटलों का दो सेट या उर्जाओं के दो सेट प्राप्त हो जाते हैं इसमें हम देखते हैं कि एक स्थती में जो ह और्बिटल सोते हैं T2ओ उनकी उर्जा बढ़ जाती हैं जबकी एगकी की उर्जा कम हो जाती है यह तब होगा जब लिगन एकसे के मध्य इस्तती से परनर्दिश्ट होगा और उसके मद्धी स्तती से वो लिगन केंदरी धातु पर्मानु की तरफ एप्रोच करेगा दूसरी और यदि यह एक्सिस के थूँ एप्रोच करता है तो जो एक्सिस के ऊपर पाए जाने वाले जो ऑर्बिटल्स होते हैं जैसे कि डी एक्स स्कॉार वाइ स्कॉार और डी जड़ स्कॉार उनकी उर्जा बढ़ जाती है यानि कि इस स्तती में जो सेट आफ ऑर्बिटल्स हैं उनकी उर्जा बढ़ जाएगी जबकि टी टूजी सेट आफ ऑर्बिटल्स की उर्जा कम हो जाती है तो इस प्रकार से हम देखें कि जो डी अभी ने प्रकार के संकुल योगी होते हैं अस्टफल की संकुल चतुषफल की संकुल या स्क्यार प्लेनर संकुल उनमें जो स्प्लेटिंग होती है वो अलग-अलग प्रकार से होती है तो इस प्रकार सबसे पहले हम देखते हैं कि जो अस्टफल की संकुल होते हैं अस्टफ स्प्लेटिंग किस प्रकार से होती है